So hello guys welcome back to my new art video so आज के दिन मैं आपको अपने blendintools बताने जा रहा हूँ। तो आज हम मैं आपको बता रहा हूँ। सो, अब हमारे पास सबसे पहले ईयरबड्स और इससे मैं नॉर्मल ब्लेंडिंग करता हूँ छोटे छोटे एरिया में और छोटे छोटे एरिया में ही बड़े होते हैं और अच्छे से होते हैं और फिर जैसे अपन बड़े एरिया में करना चाहेंगे तो फिर वो बीच बीच में ब्लैक स्पॉट्स आ जाते हैं। तो फिर ईयरबड्स छोटे एरिया के लिए सही है। तो अब सेकंड सेकंड मैं आपको बताऊंगा ब्रश है हमारे पास, ये मेकअप ब्रश है और इनसे बहुत अच्छी ब्लेंडिंग होती है। सबसे छोटा वाला सबसे छोटी छोटी जगहों के लिए होता है, उससे बड़ा वाला थोड़ी सी बड़ी जगह के लिए होता है। देखो, ये थोड़ी बड़ी जगह के लिए होता है और ये सबसे बड़ा वाला स्मूथ शेडिंग अगर आपको देनी हो तो बिग एरियाज़ में तो आप इस इस ब्रश से दे सकते हो और वो मिडिल वाला जो है बीच का, उससे भी अच्छी होती है। अब सेकंड हमारे पास है ब्लेंडिंग स्टम्प्स, जो कि मैंने अनबॉक्सिंग वीडियो में भी आपको बताए थे और ये भी बहुत ही अच्छे होते हैं। मतलब आप अभी तक मैंने एक ही यूज़ किया है, ज़्यादा यूज़ किए नहीं है। सब करूँगा अभी धीरे धीरे, अभी छोटा वाले काम आता है, बाकी ब्रश से कर लेता हूँ मैं। और यही सबसे बढ़िया है अभी तक छोटा वाला, अभी दूसरे भी यूज़ कर लूँगा धीरे धीरे। और मैंने एक शॉर्ट भी अपलोड किया है, सो गाइज़ अभी लाइक कर देना उसे। और ब्लेंडिंग स्टम्प्स है। और अब मैं आपको इनको टेस्ट कराऊंगा, पेपर पे टेस्ट करते हैं। सो मैं कुछ एरियाज़ बना लेता हूँ, पूरे तीन एरियाज़ बना लेता हूँ शेडिंग के, और फिर तीनों को टेस्ट करेंगे। सो गाइज़ मैंने शेडिंग के बना लिया। अब हमारे पास फर्स्ट हम ईयरबड से ट्राई करेंगे। तो आप देखिए ईयरबड से देखो, ये बीच बीच में स्पॉट्स थोड़े रह जाते हैं। मैं पूरा एक बार ब्लेंड करके बता देता हूँ। छोटे एरियाज़ के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं ये, और बहुत ही काम के भी होते हैं। ईयरबड्स से नॉर्मली आपको मिल जाएंगे अराउंड फिफ्टीन टू ट्वेंटी में। ब्रश का पूरा सेट आएगा मेकअप ब्रश का, जो कि अराउंड टू हंड्रेड समथिंग में मिल जाएगा। और ब्लेंडिंग स्टम्प्स में वन हंड्रेड टेन रुपीज़ में लाया था। सो ये हमारे ईयरबड्स है, आप देख सकते हैं बीच में हल्के हल्के स्पॉट्स छूट सके हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया था। ये देखिए बीच बीच में स्पॉट्स छूट गए, जो कि बहुत ही ड्राइंग में एकदम अलग लगते हैं, उससे पूरी ड्राइंग स्पॉइल हो जाती है। और अब हम लेंगे ब्रश को लेंगे। अब ये हमारा ब्रश है मिडिल नॉर्मल साइज़ वाला।
देखिए, इससे बहुत अच्छा ब्लेंड होता है, ब्रश से बहुत ही अच्छा ब्लेंड होता है। ना ही उसमें बीच में स्पॉट्स छूटते हैं और ना ही कोई रफ़ और ऐसी शेडिंग होती है, एकदम स्मूथ शेडिंग होती है और ब्लेंडिंग स्टम्प से भी एकदम स्मूथ शेडिंग होती है। तो मैं ज़्यादातर यही प्रीफर करता हूँ, ईयरबड्स अब नहीं करता हूँ। और आप टिश्यू पेपर भी यूज़ कर सकते हो और अच्छा टिश्यू पेपर से भी काफ़ी स्मूथ शेडिंग हो जाती है लार्जर एरियाज़ में, स्मॉल एरियाज़ में। ये देखिए, ब्रश से बहुत ही बढ़िया ब्लेंडिंग हुई है और ईयरबड्स के मुकाबले बहुत ही अच्छी ब्लेंडिंग हो रही है। और इसके बाद अब हम यूज़ करेंगे ब्लेंडिंग स्टम्प्स को, तो ब्लेंडिंग स्टम्प्स भी अब यूज़ करते हैं। सो, ये हमारा ब्लेंडिंग स्टम्प है और इसे हम यूज़ करेंगे। वैसे ब्लेंडिंग स्टम्प से भी बहुत अच्छी होती है। ये मेरा फर्स्ट साइज़ है, सबसे छोटा साइज़ है ब्लेंडिंग स्टम्प का। ये देखिए, एकदम बढ़िया ब्लेंड हो रहा है इससे। कुछ लोग ब्लेंडिंग स्टम्प्स को गलत तरीके से चलाते हैं, तो उस पर भी मैं एक वीडियो डाल दूँगा और उसका उस पर मैं पूरी तरीके से बता दूँगा कि ब्लेंडिंग स्टम्प को किस तरीके से चलाया जाता है। और मैं अपने एक बार टूल्स भी बता दूँगा जो जो मैं यूज़ करता हूँ। तो ये ब्लेंडिंग स्टम्प है, बहुत ही अच्छा ब्लेंड हुआ इससे भी और मेरे को काफ़ी अच्छा लगता है, मैं ब्रश और यही यूज़ लेता हूँ। और हाँ, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट भी कर देना। सो ये दोनों मेरे को बहुत पसंद आए। और ईयरफोन्स थोड़े, ईयरफोन्स क्या, ईयरबड्स हल्के से मतलब वो होते हैं। सो ये थे आज के हमारे टूल्स और अगली वीडियो भी मैं इस पर जल्दी डालूँगा। So thank you for so much watching, bye. और लाइक और सब्सक्राइब तो कर ही देना, उसमें पैसे नहीं लगते हैं, है ना। So bye guys.